बंटे थे इसलिए कटे थे। और मैं फिर आपसे कहूँगा, बंटिए मत।
उत्तर प्रदेश में नौ विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हो रहे हैं, जो बीजेपी और समाजवादी पार्टी के लिए प्रतिष्ठा का सवाल बन गए हैं। इन चुनावों में जीतना बीजेपी के लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि ये पार्टी के लिए झारखंड विधानसभा चुनाव से भी ज्यादा महत्वपूर्ण है। यही वजह है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के बटेंगे तो कटेंगे वाले बयान पर राजनीतिक चर्चाएं तेज हो गई हैं। लोकसभा चुनावों के दौरान बीजेपी को अपने कोर वोटर बेस का समर्थन नहीं मिला था। दलित, ओबीसी और सवर्ण समुदाय के वोटों में भी पार्टी को नुकसान उठाना पड़ा था। यहां तक कि कई जगहों पर राजपूतों का भी बीजेपी को समर्थन नहीं मिला। उस वक्त योगी आदित्यनाथ के समर्थकों का कहना था कि योगी की चुनावी टिकट बंटवारे में कोई भूमिका नहीं थी और वो चुनाव अभियान में पूरी तरह से शामिल नहीं थे। अब विधानसभा उपचुनाव के लिए बीजेपी ने योगी आदित्यनाथ को पूरी ताकत दे दी है। उनके खास मंत्रियों को चुनाव में सक्रिय रूप से भाग लेने की जिम्मेदारी दी गई है। बीजेपी को इन उपचुनावों में जीत तभी मिल सकेगी जब वो अपने पुराने हार्डकोर समर्थकों को फिर से पार्टी के साथ जोड़ पाएगी। वहीं कांग्रेस की ओर से राहुल गांधी लोकसभा चुनावों के पहले से ही जातीय जनगणना की मांग कर रहे हैं। उनका मकसद ये है कि बीजेपी के हार्डकोर वोटर्स के बीच फूट डालो और राज करो की नीति को लागू किया जाए। हरियाणा में विधानसभा चुनाव में हार के बावजूद राहुल गांधी की जातीय जनगणना की मांग कम नहीं हुई है। वो जातीय आधार पर 50 प्रतिशत आरक्षण की सीमा को बढ़ाने की भी बात कर रहे हैं। राहुल गांधी ने झारखंड के संविधान सम्मान सम्मेलन में मनुस्मृति की आलोचना करते हुए कहा था कि ये संविधान विरोधी पुस्तक है और संविधान और मनुस्मृति के बीच की लड़ाई सालों से चली आ रही है। वो दलितों, पिछड़ों और आदिवासियों के अधिकारों की बात कर रहे हैं और इस बार कांग्रेस किसी भी हाल में इन वर्गों के वोटों को खोना नहीं चाहती है। राहुल गांधी का ये दावा है कि बड़े मंत्रालयों में दलित, आदिवासी और पिछड़े वर्गों के अफसरों की संख्या बेहद कम है। उन्होंने ये भी कहा कि नब्बे प्रतिशत लोगों का इतिहास मिटाया जा रहा है और नब्बे प्रतिशत जनता का हक छीना जा रहा है। राहुल गांधी की इस रणनीति का मुकाबला करने के लिए बीजेपी को भी किसी न किसी तरह से प्रतिक्रिया देनी थी। बीजेपी का कहना है कि अगर कांग्रेस जातियों के आधार पर समाज को बांटने की कोशिश कर रही है तो बीजेपी समाज को एकजुट करने का काम करेगी। योगी आदित्यनाथ का बटेंगे तो कटेंगे वाला बयान सबसे पहले तब आया था जब बांग्लादेश में हिंदुओं पर अत्याचार हो रहा था। इस बयान का उद्देश्य हिंदुओं को एकजुट करना था ताकि वो बाहरी खतरों का सामना कर सके। इस तरह की बयानबाजी दुनिया के अन्य हिस्सों में भी की जाती है जब समाज के किसी विशेष वर्ग को एकजुट करना होता है। ईरान के सर्वोच्च नेता ने भी कुछ इसी तरह का बयान इजरायल के खिलाफ दिया था, जिसका उद्देश्य मुस्लिम देशों को एकजुट करना था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने महाराष्ट्र दौरे के दौरान महाविकास अघाड़ी पर निशाना साधते हुए कहा कि कांग्रेस का मिशन है बांटो और सत्ता पर कब्जा करो। उन्होंने कहा कि कांग्रेस और उसके सहयोगी समाज को बांटने का काम कर रहे हैं और बीजेपी का काम समाज को एकजुट करना है। इसी तरह RSS प्रमुख मोहन भागवत ने भी हिंदू समाज से जाति, भाषा और प्रांत के मतभेदों को भुलाकर एकजुट होने का आह्वान किया था। उन्होंने कहा कि हिंदू समाज को एकजुट होकर अपनी सुरक्षा के लिए मतभेद मिटाने होंगे। उनका मानना है कि समाज में एकता, सद्भाव और बंधुत्व का भाव होना चाहिए और हमें अपने कर्तव्यों को निभाते हुए राष्ट्र के प्रति समर्पण दिखाना चाहिए। हालांकि योगी आदित्यनाथ के बटेंगे तो कटेंगे वाले बयान को जहां विपक्षी दल एक समुदाय विशेष के खिलाफ खुलकर प्रोपेगेंडा बता रही है, तो वहीं बीजेपी कांग्रेस पर देश में हिंदुओं को जाति के आधार पर बांटने का आरोप लगा रही है और साथ ही अपने समर्थकों को एकजुट करने के लिए कांग्रेस और दूसरी पार्टियों पर ताबड़तोड़ हमले कर रही है। जानकारों की माने तो बीजेपी को यह डर है कि अगर विपक्षी दल हिंदुओं को जातियों में बांटने में सफल हो गए तो उनकी राजनीति कमजोर पड़ जाएगी। इसलिए योगी आदित्यनाथ सहित दूसरे बीजेपी नेताओं की कोशिश है कि वो इस चुनावी मौसम में समाज को जोड़ने का संदेश दें और विपक्ष की रणनीतियों का मुकाबला करें। ब्यूरो रिपोर्ट, UP Tak.